Poco F1 के लिए AOSPK Kraken जो कि रोम आता है उसका ऑफिशियल बिल्ड जो कि ऑफिशियल अपडेट आ गया है लेटेस्ट। इस अपडेट में हमें चेंजेस क्या कुछ मिलते हैं उसके बारे में बताने वाला हूँ। जैसे कि इसका फर्स्ट वीडियो मैं बना चुका हूँ जिसमें कंप्लीट रिव्यू था और इंस्टॉलेशन भी था, वो आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा और आई बटन पे भी मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पे अब लेटेस्ट अपडेट में क्या चेंजेस हुए उनके बारे में सिर्फ यहाँ पे बताने वाला हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर वॉच करिएगा। और देखते हैं यहाँ पे एंटूटू स्कोर और बैटरी में हमारे जो है क्या कुछ फ़र्क पड़ा है पिछले और इस अपडेट में। तो चलिए वीडियो हम यहाँ पे स्टार्ट कर लेते हैं। तो जैसा कि अबाउट फ़ोन के अंदर आपका लोगो यहाँ पे मिल जाता है रोम का और एंड्रॉयड वर्जन 11 है और सिक्योरिटी पैच हमारा 5 अगस्त 2021 का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच है। और यहाँ पे कर्नल हालांकि सेम पहले वाला ही कर्नल है लेकिन पिछले वाले से अपडेटेड है ये। और यहाँ पे आपका नीचे लास्ट में बिल्ड नंबर जैसे कि मिल जाता है। अगर हम यहाँ पे स्टेटस बार में इसके चलते हैं तो स्टेटस बार के अंदर हालांकि आपके जो टाइल्स पहले मिलते थे वही सेम बिल्कुल आपको टाइल्स मिलेंगे। यहाँ पे कुछ न्यू टाइल्स ऐड नहीं हुए हैं, सभी जो है पहले वाले ही हैं। और स्क्रीन रिकॉर्डिंग की परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ पे जैसे कि हम इसे स्टार्ट कर लेते हैं, हालांकि इसकी सेटिंग्स भी बिल्कुल सेम है पहले वाली है, लेकिन इसे स्टार्ट कर लेते हैं तो यहाँ पे आप देखोगे तो बिल्कुल पहले जैसा यहाँ पे काम कर रहा है, हल्का हल्का जो है कभी कभार लैग करता है, ये चीज़ आपको देखने को मिलेगा, बाकी बिल्कुल सेम है। वॉल्यूम आपका जो है कुछ इस तरीके से मिल जाता है, बाय डिफ़ॉल्ट ही आपको पर वॉल्यूम कंट्रोल भी मिल जाता है जो कि पिछले वाले पे ही बताया था, बाय डिफ़ॉल्ट आपको मिल जाएगा। और आपका पावर मेन्यू कुछ इस तरीके से, एडवांस रिबूट आपको मिल जाता है जो कि सेटिंग से आप इनेबल कर सकते हो इसको। और ऐप ओपनिंग भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे बिल्कुल सेम पहले जैसे, तो इसके अंदर भी आपका ज़्यादा कुछ खास फ़र्क आपको देखने को नहीं मिलेगा यहाँ पे। और रिसेंट आप देख सकते हो जिसमें क्लियर ऑल और स्क्रीनशॉट का ऑप्शन मिल जाता है। और स्क्रीनशॉट की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिल जाता है, लॉन्ग स्क्रीनशॉट नहीं मिलता, अगर आप थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट भी कैप्चर करते हो तो भी लॉन्ग स्क्रीनशॉट नहीं मिलता इसके अंदर में। और जैसे कि कैमरा, आपका कैमरा गो है बाय डिफ़ॉल्ट में, अगर आप जी के में इंस्टॉल करते हो तो आराम से इंस्टॉल करके यूज़ कर पाओगे क्योंकि इसके अंदर आपका स्लो मोशन भी काम करता है जो कि पहले भी काम करता था। और एप्लीकेशन हालांकि एफ एम आपका काम कर रहा है, बाकी के एप्लीकेशन आपका सेम है। और इस बार मैं जी एप्स वाला इंस्टॉल किया हूँ। और इसके जैसे दो बिल्ड आते हैं वनीला और जी एफ, तो जी एफ्स किया हूँ, बाकी लॉन्चर तो आपका सेम रहेगा, सब कुछ यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं है। और हमारा जो यहाँ पे प्ले स्टोर है, प्ले स्टोर भी आपका बिल्कुल सर्टिफाइड रहता है, यानी कि आपका जो सेफ्टी नेट हो पास है तो आप आराम से यहाँ पे बैंकिंग ऐप्स को यूज़ कर पाओगे विदाउट रूट, आपको कोई दिक्कत बैंकिंग ऐप से नहीं मिलेगी। और कॉलिंग के अंदर हमारा वोल्टी काम कर रहा है, वीडियो कॉल भी वर्किंग है और ब्लूटूथ ऑडियो भी आपका मीडिया एंड कॉलिंग दोनों पे ही काम कर रहा है। और जैसे कि यहाँ पे जी एप्स वाला किया तो यहाँ पे गूगल का डायलर हमें मिल जाता है, तो इसके अंदर कॉल रिकॉर्डिंग नहीं है। वहीं अगर आप वनीला करते हो तो उसके अंदर ए एस पी वाला डायलर रहेगा तो उसमें आपको कॉल रिकॉर्डिंग देखने को मिल जाएगा। एंड नेक्स्ट हम चलते हैं सेटिंग्स में, तो नेटवर्क एंड इंटरनेट के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है। कनेक्टेड डिवाइस के अंदर आपका जो कास्ट है ये भी वर्किंग आपको मिल जाता है।
और ऐप एंड नोटिफिकेशन में चलते हैं यहाँ पे जैसे कि असिस्टेंट मिल जाता है तो आपका ओके गूगल है गूगल बिल्कुल अच्छे तरीके से काम करे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और डिफ़ॉल्ट ऐप्स आप यहाँ पे देख सकते हो, क्विक स्टेप लॉन्चर आपको मिलता है इसके अंदर में। और बैटरी के अंदर सेटिंग में कोई चेंजेस नहीं हुआ, लेकिन हम बैटरी की बात करें तो टू आवर फुल ब्राइटनेस पे वीडियो प्ले करने के बाद 60 परसेंट बैटरी इसके अंदर हमें मिली है। वहीं पिछले अपडेट में 61 परसेंट था, तो एक परसेंट डाउन हुआ, तो उससे कुछ खास फर्क आपको नहीं पड़ेगा उसे। और यहाँ पे हम चलते हैं डिस्प्ले के अंदर, तो डिस्प्ले में आपका एक ही यहाँ पे आपको चेंज मिलने वाला है जो कि लाइव डिस्प्ले है। तो लाइव डिस्प्ले पूरा पूरा न्यू आपको मिलने वाला है यहाँ पे, जो कि पहले नहीं था। तब यहाँ पे कलर प्रोफाइल हो या रीडिंग मोड हो, यूज़ आराम से कर पाओगे। और यहाँ पे पिक्चर एडजस्टमेंट भी मिल जाता है। स्टाइल एंड वॉलपेपर्स के अंदर आपका स्टाइल हो या ग्रिड हो या फिर क्लॉक हो, ये सभी बिल्कुल सेम है पिछले अपडेट जैसा ही, और आपका वॉलपेपर भी सेम है, तो यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं है। और नीचे हमारा यहाँ पे फुल स्क्रीन ऐप अभी भी जो है ऐप्स को सपोर्ट नहीं करा, आप देख सकते हो नो ऐप्स ही शो करता है, तो इसका प्रॉब्लम अभी भी है। और लॉक स्क्रीन के अंदर भी कोई चेंजेस हमें नहीं मिलता, बिल्कुल सेम पूरी सेटिंग्स रहने वाली। एज लाइटिंग आपको जैसे कि एज नोटिफिकेशन वो आपको मिल जाएगा। डबल टैप टू बैक है, टैप टू स्लीप है जैसे कि पहले मिलता था, ब्लर का भी मिल जाता है, तो इनमें कोई चेंजेस हमें नहीं मिलता है। एंड यहाँ पे हमारा जो साउंड है, साउंड के अंदर भी अगर आप देखोगे तो इसके अंदर भी आपको कोई चेंजेस नहीं मिलता, पूरी सेटिंग सेम है। और डायरेक्ट साउंड एनहेंसर जो दिया गया ये बिल्कुल वर्किंग है, तो आप इसे यूज़ कर पाओगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट हम चलते हैं इसके सिक्योरिटी के अंदर, तो सिक्योरिटी के सेटिंग्स में आपको कोई चेंजेस नहीं मिलता, लेकिन अगर हम बात करें इसका रिस्पॉन्स कैसा है तो भी आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, तो आप देख सकते हो यहाँ पे। और फिंगरप्रिंट तो आपका काम करा अच्छी तरीके से, लेकिन यहाँ पे आपको I R face unlock देखने को नहीं मिलेगा, जैसे जो कि पहले भी नहीं था। तो आप देख सकते हो यहाँ पे सेंसर जो है बिल्कुल भी रिस्पॉन्स नहीं कर रहा है, नॉर्मली आपका फेस भी ऐड होता है, I R face unlock इसके अंदर आपको नहीं मिलने वाला है। तो इसका एक बार आपको मिलेगा जो कि पहले भी ये चीज़ था। और स्क्रीन लॉक सेटिंग्स आपकी सेम रहेगी, ऐप लॉकर भी आपको यहाँ पे जैसे कि मिल जाता, आप यूज़ कर पाओगे, तो ये भी बिल्कुल सेम आपका पहले जैसा ही है, इसके अंदर भी कोई चेंज नहीं मिलता है। डिजिटल वेलबींग का सपोर्ट जैसा कि यहाँ पे देखने को हमें मिल जाएगा। और सिस्टम में चलते हैं तो सिस्टम के अंदर हमारा यहाँ पे बटन दिया गया है, तो इसके अंदर आपको एक भी चेंज देखने को नहीं मिलेगा, सेम है बिल्कुल यहाँ पे पहले जैसा ही है। लेकिन स्टेटस बार के अंदर आपका यहाँ पे जो Colored Notification Icon है, ये ऑप्शन आपको न्यू देखने को मिलने वाला है इस अपडेट के अंदर, जो कि पहले ये नहीं था। और बाकी के ऑप्शन अगर आप देखोगे तो वो अभी आपके सेम रहेंगे, यहाँ पे बैटरी स्टाइल हो या ब्राइटनेस की सेटिंग्स हो, सभी सेम है। और जेस्चर आपका यहाँ पे है जिसमें आपका सिस्टम नेविगेशन मिल जाता है, तो इसके अंदर भी कोई चेंजेस नहीं है। सेंसिटिविटी सेटिंग्स जो है सेम रहेगी और आपका जो यहाँ पे नेविगेशन बटन है ये भी बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा है, तो इनके अंदर कोई चेंजेस नहीं। और स्वाइप टू स्क्रीनशॉट आप यहीं से इनेबल कर पाओगे, जो कि पहले भी यहीं पे था। पावर मेन्यू जहाँ से आप एडवांस रिस्टार्ट इनेबल कर पाओगे, अडेप्टिव प्लेबैक भी मिल जाता है। और यहाँ पे आप डेवलपर ऑप्शन अगर आप इनेबल करते हो तो इसके अंदर डेवलपर ऑप्शन में आपको नोच हाइड करने के लिए ऑप्शन मिलेगा, तो डेवलपर ऑप्शन के अंदर है डिस्प्ले कटआउट, उसके अंदर ही आपको नोच हाइड का ऑप्शन मिल जाएगा। बाकी लास्ट में ये अपडेटर यहाँ पे हमें मिल जाता है। बात करें टू स्कोर की तो three lakh seventeen thousand one हमें देखने को मिलता है स्कोर इस अपडेट में। पिछले अपडेट में टू लाख एट्टी फोर थाउजेंड था, तो पिछले अपडेट से ज़रूर यहाँ पे स्कोर थोड़ा सा आपको बेटर देखने को मिल जाता है। और अगर हम गेम में चलते हैं तो यहाँ पे गेम की ग्राफिक तो हालांकि सेम पहले जैसी रहेगी, स्मूथ पे जैसे कि एक्सट्रीम है, बैलेंस पे अल्ट्रा मिल जाता है, एचडी पे भी अल्ट्रा है और एचडीआर पे भी अल्ट्रा हमें मिलता है। अल्ट्रा एचडी पे हमें जो है फिलहाल सपोर्ट नहीं मिलता। हम यहाँ पे स्मूथ एंड एक्सट्रीम पे खेलेंगे। और परफॉर्मेंस की बात करूँ तो परफॉर्मेंस का आपका मेन यहाँ पे दिक्कत आपको मिलने वाली है। मेन मुझे यहाँ पे प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी है वो है यहाँ पे टच इशू, जो कि गेम खेलते टाइम ये चीज़ मुझे फेस करना पड़ा। दूसरे में मैं खेला था ऐसी दिक्कत मुझे देखने को नहीं मिली थी, लेकिन यहाँ पे मुझे मेन टच इशू ज़रूर देखने को यहाँ पे मिला था। तो टच इशू आपको देखने को मिलेगा गेमिंग के टाइम पे और क्लोज रेंज में तो आपको ज़रूर यहाँ पे दिक्कत होने वाली। तो गेमिंग के लिए मैं फिलहाल रिकमेंड नहीं कर सकता। यहाँ पे अगर आप गेम खेलते हो फिलहाल आपको दिक्कत यहाँ पे होने वाली है। तो ये सारी चेंजेस थी जो कि हमें इसके अंदर मिल जाता है। बाकी अगर आपको कुछ पूछना है तो आप कमेंट में पूछ सकते हो, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे कर लीजिए ताकि अगली वीडियो जब भी अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाए। Thanks for watching.